हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? होप सो अच्छे ही होंगे। दोस्तों, आज का ये सेशन मैं क्लास सेवेंथ के लिए लेने जा रहा हूँ और इस सेशन में हम जिस टॉपिक को देखेंगे वो है टॉपिक हीट। तो चलिए आज का ये सेशन अब हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों चलिए देखते हैं हीट है क्या। हीट जो है वो एनर्जी का एक फॉर्म है। अगर हम कहें कि एनर्जी का ये क्या है, एक बदलता हुआ रूप है। समझने की कोशिश करते हैं हम। सपोज मान लीजिए हमारे पास क्या है, सिलेंडर है और उस सिलेंडर के अंदर क्या है, गैस है। हम जो गैस सिलेंडर यूज़ करते हैं घर में, जब हम क्या करते हैं सिलेंडर को ओपन करते हैं तो उससे एक पाइप लगा रहता है और वो जाके क्या है स्टोव से जुड़ा हुआ रहता है और इस सिलेंडर से क्या है गैस रिलीज होता है और इस, इस स्टोव के पास जाता है और जब हम मैच स्टिक या फिर लाइटर का यूज़ करते हैं तो वहाँ पर क्या है फायर पकड़ लेता है। और वही जो फायर है जिसके वजह से क्या है हमें गर्मी महसूस हो रही है, उसको ही हम क्या कह रहे हैं, उसको ही हम कह रहे हैं हीट। और वहाँ क्या हो रहा है आप ध्यान दीजिए, इस सिलेंडर के अंदर एलपीजी गैस होता है। यहाँ पर जो केमिकल एनर्जी है वो कन्वर्ट हो जा रहा है क्या, आग में, और यही आग क्या है हमारा हीट है और वही हीट जनरेट कर रहा है जिसकी वजह से क्या है हमें गर्मी महसूस होती है। और ये हीट जो है सिर्फ सिलेंडर से ही नहीं, बहुत चीज़ों से क्या है जनरेट किया जा सकता है। चलिए अब इसे और डिटेल में आगे समझने की कोशिश करते हैं हम। मान लीजिए हमारे पास दो तरह के ऑब्जेक्ट्स हैं या फिर दो तरह की बॉडीज़ हैं। उसमें से पहला जो बॉडी है वो क्या है, हॉट बॉडी है, और दूसरा क्या है, कोल्ड बॉडी है। जब हम क्या करेंगे इस हॉट बॉडी को कोल्ड बॉडी के कांटेक्ट में लेकर आएंगे तो होगा क्या कि यहाँ पर जो बॉडी हॉट है उसके पास एनर्जी अधिक होगा, वहाँ पर उसके पास हीट अधिक होगा, और यहाँ पर जो कोल्ड बॉडी है इसके पास हीट क्या होगा, कम होगा। तो उससे क्या होगा, जो ये हॉट बॉडी है जिसके पास की हीट अधिक है, एनर्जी अधिक है, यहाँ से हीट का सप्लाई होना शुरू हो जाएगा क्या, इस कोल्ड बॉडी में। और वहाँ पर एक समय ऐसा आएगा जब हीट का जो फ्लो है वो धीरे धीरे क्या होगा, स्टेबल होना शुरू हो जाएगा। और एक समय जब हीट का फ्लो स्टेबल होना शुरू हो जाएगा, वहां पर जो ये हॉट ऑब्जेक्ट है और ये जो कोल्ड ऑब्जेक्ट है, इन दोनों के पास जो हीट का इफेक्ट है या फिर जो हीट है, जो हीट की वैल्यू है वो क्या है, सेम हो जाएगी। और उस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, उस कंडीशन को कहते हैं हम इक्विलिब्रियम स्टेट, जहां पर हॉट ऑब्जेक्ट और कोल्ड ऑब्जेक्ट दोनों के पास क्या है, हीट की वैल्यू बराबर हो जाएगी। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो हमारा हॉट ऑब्जेक्ट है या हॉट बॉडी है उससे हीट का सप्लाई हो रहा था कोल्ड ऑब्जेक्ट में या फिर कोल्ड बॉडी में। तो यहाँ पर हमने देखा है कि हीट क्या है, एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है और हीट का सप्लाई यहाँ से हो रहा है। तो यहाँ पर जो हीट का सप्लाई हो रहा है इस पूरे प्रोसेस में उस एनर्जी को हम क्या कहेंगे, हीट एनर्जी। होप सो इतनी बातें आपको क्लियर हो चुकी होंगी। चलिए अब आगे देखते हैं कि यहाँ हमने ये तो देख लिया कि भैया हीट एनर्जी सप्लाई हो रही है, लेकिन यहाँ पर उसका कुछ तो यूनिट होगा जिसमें कि हम उस हीट एनर्जी को मेजर कर सकेंगे, देख सकेंगे, है ना, कैलकुलेट कर सकेंगे। तो वहाँ पर जो हमारा एसआई सिस्टम के अकॉर्डिंग जो हमारा हीट का यूनिट है उसे हम कहते हैं जूल, जिसको कि हम क्या है जे से भी रिप्रेजेंट करते हैं। और यहीं पर जो हमारा ओल्डर जो यूनिट हम यूज़ करते थे हीट को मेज़र करने के लिए, कैलकुलेट करने के लिए, वो क्या है, कैलोरी। होप सो इतनी बातें आपको अब तक क्लियर हो चुकी होंगी। चलिए अब आगे देखते हैं। अभी हमने ये देख लिया कि क्या हीट जो है फॉर्म ऑफ एनर्जी है, और यहाँ पर हमें पता है कि एनर्जी जो होता है वो कैपेसिटी टू do work होता है। कहने का मतलब क्या है, अगर हमारे पास अगर एनर्जी होगी तो उस ताकत का यूज़ करके, एनर्जी का यूज़ करके हम कोई भी काम क्या है कर सकते हैं, उस वर्क को परफॉर्म कर सकते हैं। इसका मतलब हीट जो है एनर्जी से रिलेटेड है, एनर्जी वर्क से रिलेटेड हो गया। इसका मतलब कहीं ना कहीं अब ये हीट जो है इस वर्क से रिलेट हो जाएगा। कहने का मतलब क्या है, यहाँ से अब हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि हीट अगर एनर्जी का फॉर्म है और एनर्जी से हम वर्क कर सकते हैं, तो इसका मतलब अगर हीट अब वर्क से जुड़ेगा तो मतलब हीट के हेल्प से भी हम अब वर्क कर सकते हैं। We are able to perform work through heat. अब चलिए देखिए, इसे एक हम एग्जाम्पल की हेल्प से समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर क्या है, अब हम एक बर्तन लेंगे, उस बर्तन में क्या है, पानी ले लेते हैं। अब क्या है, इस पानी को क्या करते हैं, स्टोव पर रख देते हैं। स्टोव जलाने के बाद क्या है, स्टोव से जो फायर निकलेगा उससे ये जो हमारा बर्तन है वो क्या होगा, गर्म होना शुरू होगा, हीट होना शुरू हो जाएगा। और उस हीट होने की वजह से क्या होगा, इसके जो इसके अंदर जो वाटर है वो वाटर क्या होगा, स्टीम बनना शुरू हो जाएगा, भाप बनना शुरू हो जाएगा। जैसे जैसे ये यहाँ वाटर भाप बनना शुरू होगा, हम क्या करेंगे, इसके ऊपर एक ढक्कन रख देंगे और इस क्या है बर्तन को ढक देंगे। उससे क्या होगा, जो यहाँ पर पानी है जो भाप बनकर ऊपर उड़ रहा है, ये भाप क्या है जाकर इस ढक्कन को हीट करेगा। हीट करेगा इन द सेंस कैसे, यहाँ पर हीट के वजह से क्या होगा, ये वाटर जो है स्टीम बन जाएगा और स्टीम जब हल्का हो जाएगा तो वो ऊपर जाना शुरू हो जाएगा। अब वो तो बाहर निकलने की कोशिश करेगा, लेकिन हमने यहाँ ढक्कन लगा दिया है, ढक्कन लगा दिया तो स्टीम क्या है अंदर ही रहेगा। तो स्टीम क्या करेगा, बाहर निकलने के लिए इस ढक्कन को हीट करेगा और जैसे जैसे यहाँ हीट करते जाएंगे इस पूरे बर्तन को पानी क्या है धीरे धीरे स्टीम में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा। और जब मैक्सिमम स्टीम कन्वर्ट हो जाएगा तो हम ये देखेंगे कि ये ढक्कन क्या है हिलना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ से जब ये ढक्कन हिलना शुरू हो जाएगा तो भैया अगर एक ऑब्जेक्ट यहाँ रखा है, अगर वो हिल कर यहाँ आ गया तो इसका मतलब निश्चित है कि ये ऑब्जेक्ट मूव किया है। अगर कोई भी चीज़ मूव करेगा तो वो वर्क करेगा। तो मतलब यहाँ अगर ढक्कन थोड़ा सा भी हिल रहा है, इसका मतलब वो अपनी जगह से क्या है डिस्प्लेस हो रहा है। इसका मतलब यहाँ हमें ये दिख रहा है कि क्या इस स्टीम की वजह से यहाँ पर ये ढक्कन हिल रहा है, तो यहाँ पर हीट की वजह से क्या है वर्क परफॉर्म हो रहा है। क्यों? क्योंकि स्टीम जो बन रहा है ये हीट की वजह से ही तो बन रहा है। अगर हीट हम नहीं करते तो भैया वो पानी ही रहता, लेकिन हीट करने की वजह से ये पानी क्या है स्टीम बन जा रहा है और इस ढक्कन को क्या है हीट कर रहा है। होप सो इतनी बातें अभी आपको क्लियर हो गई होंगी। अब चलिए यहाँ पर जो हमारा अगला टॉपिक है वो है हॉट एंड कोल्ड। अब ध्यान से समझिए, यहाँ पर क्या है, इस हॉट एंड कोल्ड को समझने के लिए हम ये करते हैं यहाँ पर क्या कि तीन बर्तन ले लेते हैं। एक बर्तन में गर्म पानी ले लेते हैं हॉट वाटर, दूसरे में क्या है mixture of cold and hot water. कहने का सेंस है कि यहाँ पर एक नॉर्मल वाटर ले लेते हैं इस बर्तन के अंदर, और जो तीसरा बर्तन है उसके अंदर हम क्या है ठंडा पानी ले लेते हैं। अब क्या है यहाँ पर, अब यहाँ पर ये है कि यहाँ पर एक लड़का है, ठीक है, और यहाँ पर क्या है एक दूसरा लड़का है। अब क्या है, ये लड़का आकर इस वाले बर्तन में अपना हाथ डालता है और वो कहता है कि भैया यहाँ पर पानी क्या है, यहाँ पर पानी नॉर्मल है। अब ध्यान से, यही लड़का फिर आकर इस वाले बर्तन में हाथ डालता है और वो कहता है भैया ये पानी तो ठंडी है। यही लड़का फिर आकर इस वाले बर्तन में हाथ डालता है और कहता है क्या है, पानी गर्म है। अब ध्यान से, ये लड़का जो जो कह रहा है, ये सामने वाला लड़का वो सभी बातें सुन रहा है और जो ये कह रहा है पानी में हाथ डालने के बाद उस पर ये यकीन कह कर ले रहा है, ठीक है। लेकिन अब आप ही बताइए, क्या ज़रूरी है कि ये लड़का इस पानी में आकर हाथ डाल रहा है? वो तो यहाँ लिखा हुआ है कि ये नॉर्मल वाटर है, ये बोल दे रहा है नॉर्मल वाटर है तो ये मान ले रहा है, लेकिन क्या इस लड़के को पता है कि ये नॉर्मल वाटर है? अब जो लड़का, ये लड़का यहाँ कह रहा है कि ये पानी नॉर्मल है तो ये लड़का भी मान ले रहा है कि ये पानी नॉर्मल है। ये पानी ठंडी है तो ये मान ले रहा है ठंडी है, ये गर्म है तो ये मान ले रहा है गर्म है। लेकिन कोई ना कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट तो होना चाहिए या ऐसा कोई कंडीशन होना चाहिए जिसकी हेल्प से हम ये पता लगा सके कोई भी चीज़ नॉर्मल है, गर्म है या ठंडी है। तो चलिए इसी चीज़ के लिए, इसी चीज़ को समझने के लिए यहाँ पर जो नया टर्म इंट्रोड्यूस हो रहा है वो है टेम्परेचर। तो चलिए अब इस टेम्परेचर को हम डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पर लिखा हुआ है टेम्परेचर के बारे में कि a reliable measure of the hotness और coldness of an object is its temperature. कहने का मतलब क्या है कि कोई भी ऑब्जेक्ट कितना गर्म है या फिर कितना ठंडा है उसका जो मेजर है वही बता रहा है क्या उस बॉडी या ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर। अब ध्यान से, मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था कि किसी भी चीज़ को अगर हम हीट करेंगे तो उससे गर्मी क्या है अधिक महसूस होगा। वो जो गर्मी वहाँ महसूस हो रही है ना, वही हमारा क्या है टेम्परेचर। कहने का मतलब क्या है कि अगर हमारे पास क्या है कोई ऑब्जेक्ट है और उसको हम अगर हम हीट कर रहे हैं तो उसको हीट करने से क्या होगा, उससे गर्मी क्या है अधिक महसूस होगी, मतलब वहाँ पर उसका टेम्परेचर क्या हो जाएगा, हाई हो जाएगा। इससे हम क्या समझ रहे हैं, इससे हम ये समझ रहे हैं कि जिस ऑब्जेक्ट या बॉडी के पास हीटिंग अधिक होगा उसका टेम्परेचर हमेशा हाई रहेगा। और फिर अगर हम कह रहे हैं कि कोई ऑब्जेक्ट अगर कोल्ड है, इसका मतलब in comparison to the high temperature object उसका जो टेम्परेचर क्या है लो है। इसका मतलब उससे हीट क्या है कहीं ना कहीं रिलीज हो रही है, क्योंकि अगर किसी ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर हाई है इसका मतलब ये है कि वो ऑब्जेक्ट कहीं ना कहीं क्या है हीट किया जा रहा है, उसके अंदर हीट क्या है लिया जा रहा है। लेकिन अगर कोई ऑब्जेक्ट कोल्ड है तो उसका मतलब क्या है, उसका टेम्परेचर क्या है, उसका टेम्परेचर भैया लो है। टेम्परेचर लो है इसका मतलब क्या है, उस ऑब्जेक्ट से क्या है हीट रिलीज हो रहा है, हीट बाहर की तरफ निकल रहा है। होप सो इतनी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अब ध्यान से, अब हमारे पास हीट की तरह ही ये टेम्परेचर है, इस टेम्परेचर को मेजर करने के लिए भी हमको क्या है, कोई ना कोई स्केल, कोई ना कोई क्या है, यूनिट चाहिए। तो यहाँ नहीं, यहाँ पर ऐसा यूनिट जो टेम्परेचर का है हम क्या है, केल्विन यूज करते हैं और इसको हम रिप्रेजेंट किससे कर रहे हैं, कैपिटल के से। तो चलिए अब आगे देखते हैं। अब चलिए, अभी तक हमने क्या है, टेम्परेचर को देख लिया, उसके एसआई यूनिट के बारे में भी जान लिया, किस स्केल पर है क्या, उसे हम मेजर करेंगे। लेकिन अब जब हम उसे मेजर करेंगे तो भैया हमारे पास कोई ना कोई इंस्ट्रूमेंट या डिवाइस तो होना चाहिए। तो यहाँ पर टेम्परेचर को मेजर करने के लिए जिस इंस्ट्रूमेंट का हम यूज़ करेंगे वो है थर्मोमीटर। और इस थर्मोमीटर का यूज़ आपने करते हुए देखा ही होगा, हॉस्पिटल्स में भी लोग घर पर भी रखते हैं इसे, टेम्परेचर बुखार जब आती है तो मेजर करने के लिए। चलिए यहाँ पर क्या है, हम इस थर्मोमीटर का यूज़ करके टेम्परेचर को मेज़र तो करेंगे, लेकिन यहाँ हम इस टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट स्केल्स का यूज़ करेंगे। और यहाँ पर जो हम डिफरेंट डिफरेंट स्केल्स यूज़ करेंगे उसके लिए हमको क्या है, रेफरेंस पॉइंट चाहिए कि कहाँ से भैया हम उसको स्टार्टिंग करें और कहाँ उसका एंड हो। होप सो आप बात समझ रहे होंगे। तो यहाँ पर जो हमारा जो रेफरेंस पॉइंट है, रेफरेंस स्केल है टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए, तो यहाँ पर जो हमने दो रेफरेंस स्केल माना है, पहला है फ्रीजिंग और दूसरा है बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर, यानी वाटर कहाँ पर फ्रीज होना स्टार्ट होता है, मतलब आइस बनना शुरू होता है, और दूसरा boiling point of water in the sense कि वाटर कहाँ पर बॉयल यानी स्टीम में कन्वर्ट होना शुरू होता है। तो चलिए आगे देखते हैं इसको। यहाँ पर हमने ये देख लिया कि टेम्परेचर मेजर करने के लिए हमने किन दो रेफरेंस पॉइंट को सेलेक्ट किया है। तो चलिए यहाँ पर अब हम डिफरेंट डिफरेंट स्केल्स पर देख लेते हैं कि क्या-क्या उसका रेफरेंस पॉइंट है और कैसे हम क्या है उस पर टेम्परेचर को मेजर करेंगे। तो चलिए यहाँ पर जो हम तीन कॉमन स्केल यूज करेंगे टेम्परेचर मेजर करने के लिए, तो उसमें से जो पहला है वो है सेल्सियस स्केल, दूसरा फ़ारेनहाइट स्केल और तीसरा क्या है, केल्विन स्केल। तो चलिए यहाँ पर अब हम डिग्री फ़ारेनहाइट स्केल पर देख लेते हैं कि इसका बॉइलिंग पॉइंट क्या है। तो बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर इस केस के लिए, फ़ारेनहाइट स्केल के लिए वो क्या है, 212। और यहीं पर इसका जो फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर है, यानी जो रेफरेंस पॉइंट है इसका फ्रीजिंग पॉइंट, वो है 32 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो वहीं पर डिग्री सेल्सियस के लिए जो बॉइलिंग पॉइंट है वो है 100 डिग्री सेंटीग्रेड और फ्रीजिंग पॉइंट क्या है इसका, 0 डिग्री सेंटीग्रेड। और केल्विन स्केल पर जो हमारा बॉइलिंग पॉइंट है वो है 373 केल्विन और यहाँ पर फ्रीजिंग पॉइंट जो है ये है 273 केल्विन। अब ध्यान से यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है डिवीजन, तो यहाँ से डिवीजन कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर क्या है, सबसे पहले हम क्या है सेल्सियस स्केल के लिए समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर हमें कैसे पता चल रहा है कि रेफरेंस पॉइंट हमारा यही है फ्रीजिंग के लिए और बॉइलिंग के लिए। तो अब ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए, एक का समझ जाएंगे तो बाकी सबका सेम कॉमन प्रोसेस है, उसी तरह अब हम क्या है कैलकुलेट कर सकते हैं। तो क्या है यहाँ पर सबसे पहले क्या करते हैं, हम एक बर्तन लेते हैं, इस बर्तन में क्या है कुछ पानी लेते हैं। पानी लेने के बाद क्या करते हैं, इसमें अब हम आइस डाल देते हैं। आइस डालने के बाद क्या करेंगे, ये पानी तो ठंडी हो जाएगी। उसके बाद हम क्या है इसका टेम्परेचर मेजर करने के लिए क्या है थर्मोमीटर का यूज़ करते हैं और उस थर्मोमीटर को क्या है डिप कर देते हैं इस पानी के अंदर। थोड़ी देर के बाद क्या होगा, वो जो थर्मोमीटर है वो क्या है एक जगह जाकर क्या है रेस्ट पे आ जाएगा। इन द सेंस क्या है कि वो थर्मोमीटर क्या है जो उसका रीडिंग है वो स्टडी हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा, और वो जिस जगह जाकर रुकेगा उस डिग्री सेंटीग्रेड स्केल पर वो है जीरो डिग्री पर। यानी वहीं से हमें पता चलता है कि जो हमारा फ्रीजिंग पॉइंट है वाटर का वो क्या है डिग्री सेंटीग्रेड स्केल पर जीरो डिग्री। होप सो बातें क्लियर होंगी। उसी तरह बॉइलिंग पॉइंट वाटर का निकालने के लिए क्या करेंगे, वापस से कंटेनर लेंगे। अब इसमें आइस की जगह क्या करेंगे, इसको हीट करेंगे। हीट करने के बाद क्या होगा, पानी बॉयल होगा, उसमें जब हीट गेन होगा तो पानी गर्म होगा। जब पानी गर्म हो जाएगा तो क्या करेंगे, उसमें वापस से थर्मोमीटर डालकर छोड़ देंगे। फिर हम देखेंगे वापस से जो थर्मोमीटर का रीडिंग है वो जाकर क्या है कांस्टेंट हो जाएगा किसी एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर, वो क्या है वहां से हम मेजर करेंगे क्या है वो हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड होगा। सेम प्रोसेस फ़ारेनहाइट के लिए अप्लाई होगा, सेम प्रोसेस केल्विन के लिए। लेकिन अब यहाँ ये समझने वाली बात है कि इस 32 डिग्री फ़ारेनहाइट और 212 डिग्री फ़ारेनहाइट के बीच में जो गैप है, यानी जो डिफरेंस है 212 और 32 के बीच का जो अंतर है, वही क्या है हमको डिवीजन दिखा रहा है। और वो अंतर जो है 180 निकल कर आ रहा है किसमें, फ़ारेनहाइट के लिए, डिग्री सेल्सियस के लिए वही डिफरेंस 100 और 0 के बीच में क्या है 100 निकल कर आ रहा है। और केल्विन स्केल के लिए 373 और 273 के लिए भी जो डिफरेंस निकल कर आ रहा है 100। तो डिवीजन यहाँ रिप्रेजेंट क्या कर रहा है भैया, तो डिवीजन यहाँ रिप्रेजेंट कर रहा है हमारा डिग्री ऑफ टेम्परेचर, कि टेम्परेचर कितना कितना इंक्रीज करता जा रहा है। जब हम थर्मोमीटर देखते हैं ना तो उसमें देखते हैं यहाँ और यहाँ के बीच में कुछ छोटे-छोटे लाइंस होते हैं। ये जो छोटे-छोटे लाइंस हैं और ये लंबे लाइंस जो सब मिलाकर जो यहाँ पर छोटे-छोटे टुकड़े बन रहे हैं उसको ही हम कह रहे हैं डिवीजन। और जैसे जैसे क्या है पारा ऊपर बढ़ता चलेगा वहाँ क्या है टेम्परेचर इंक्रीज होता रहेगा थर्मोमीटर पर, और जैसे जैसे क्या है पारा नीचे की तरफ गिरता रहेगा टेम्परेचर क्या है डिक्रीज होता रहेगा। और वही इंक्रीज और डिक्रीज को मेजर करने के लिए क्या है यहाँ पर हम थर्मोमीटर का यूज करते हैं, और वही इंक्रीज और डिक्रीज इन टेम्परेचर जो है हमारा डिवीजन शो करता है। होप सो इतनी बातें आपको अब क्लियर हो गई होंगी। तो चलिए आज के इस सेशन में बस इतना ही। होप सो आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर ये लेक्चर आपको पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। तब तक के लिए thank you, have a nice day.